हमारे अन्न दादा किसान जो आजादी के इतने साल तक बदहाली और उपेक्षा के शिकार रहें प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के नित्रित्व में सरकार ने किसानों की बीज, पानी, खाद, मार्केट जैसी सभी जरूरतों को पूरा करने के लिए कई दूर गामी कदम उठाए हैं ताकि हमारे किसान भाईयों बहनों का जीवन बहतर हो समाज और अर्थ व्यवस्था में अत्यंत महतुपोन भूमेका नेभाने वाले लगू और सीमांत किसान परिवारों को उनका उचित सम्मान मिले इसके लिए भी सरकार ने चिंता की और इसी का परिणाम है कि आज प्रधान मंद्री नरिंद्र मोदी के द्वारा ऐसे किसान परिवारों को सालाना छे हजार रुपे की सम्मान राशी दिलाने वाली प्रधान मंत्री किसान सम्मान निथी योजना यानि पीयन किसान का देश व्यापी शुभारंब हो रहा है प्रधान मंत्री किसान सम्मान निथी उन किसान परिवारों के लिए है जिनकी जोट की फूनी दो हेक्टेर तक है इसके तहट दी जाने वाली सालाना 6 हजार की समान राशी को 2-2 हजार की 3 किष्टों में सीधा लगू और सीमान्त किसान परिवारों के खातों में भीजा जाएगा लाभार्थी किसानों को हर 4 माह पर मिलने वाली ये राशी एक तरफ जहां फसल बोने के समय खेती की ज़रूरतों को पूरा करने में मदद करेगी वही किसान समय पर इस समान राशी का उप्योग कर खुद को महाजन के कर्ज से बचा पाएगा इन योग्य किसान परिवारों का चैन राज्य सरकार कर रही है और इस योजना का पूरा खर्ज केंदर सरकार वहन कर रही है पी-म किसान योजना के तहट दो हजार रुपई की पहली समान राशी योग्य किसान परिवार के बैंक खाते में भेजी जा रही है सम्मान जिस पर हमेशा अन्न दाता का हग था अब वो उसे मिल भी रहा है प्रधान मंत्री किसान सम्मान में थी नए भारत में किसान की किसानी का नया अभिमान और अब वो शन्ड जिसकी आप सब को प्रतीक्षा थी हम माननी प्रधान मंत्री जी से निवेधन करेंगे कृपया प्रधान मंत्री किसान सम्मान निधी योजना का डिजिटली शुवारम करने की कृपा करें भारत सरकार की ओर से लाभारती किसानों के खातों में पहली किस्त की धनराशी माननीय प्रधान मंत्री जी के करकमलो द्वारा digitally स्थानांत्रित की जाएगी इसका सीधा वितरन होगा और संख्या के दिश्टी से आप से साजा करें तो इसके अंतरगत एक करोड एक लाख छे हजार आठ सो असी लाभार्थी किसानों के खातों में ये राशी पहुँचेगी और ये राशी है दो हजार एककीस करोड रुपे की जो लगू एवं सिमान किसानों के खातों में प्रेशित की जाएगी